दिल्ली विश्विद्याले के स्कूल आफ ओपन लर्निंग यानि S.O.L. में एकेटमिक सेशन 2019-20 में एड्मीशन प्रिक्रिया की शुरुआद आज शुरू हो गई है S.O.L. में उपलब्द 5 कोर्सिस में बिना लेट फीस 31 जुलाई तक एड्मीशन एक बहतर विकल्ब है S.O.L. अधिकारियों के अनुसार बीए प्रोग्राम, बीकॉम, बीकॉम ओनर्स, बीए ओनर्स, बीए ओनर्स इंग्लिश, बीए ओनर्स पॉलिटिकल साइन्स में ऑनलाई एड्मीशन बिना लेट फीस के एड्मीशन लिया जा सकता है जबकि 200 रुपे लेट फीस के साथ एड्मीशन एक अगस से 31 अगस तक लिया जा सकता है इस डेट के बाद किसी भी उस्तिती में एड्मीशन नहीं लिया जाएगा ओनलाईन एड्मीशन के लिए स्कूल अफ ओपन लर्निंग की वेबसाइट पर सभी जानकारिया उपलब्द कराई गई है ऐसे कयास लगाय जा रहे हैं कि इस बार एड्मीशन के लिए कम से कम बारवी पास होना जरूरी है लेकिन अभी इसमें 40% अंक का होना आविश्रक है इस तरह से बारवी में 40% अंक प्राप्त करने वाले इसमें एड्मीशन ले सकते हैं अधिकारियों के अनुसार अभी इसमें बदलाव की कोई जानकारी नहीं है अड्मीशन के लिए फॉर्म आप कम्प्यूटर, लैप्टॉप और स्मार्टफोन के जरिये भी भर सकते हैं S.O.L. में ऐसे स्टुडेंट्स अड्मीशन लेते हैं जिनके कम अंक होने के कारण रेगुलर कॉलीज में अड्मीशन नहीं हो पाता है S.O.L. में भी पढ़ाई करने से डिक्री डिल्ली युनिवस्टी की ही मिलती है लेहाजा स्टुडेंट्स के बीच स्कूल अफ ओपन लर्निंग की काफी लोगप्रियता है बीते सालों में S.O.L. में 90 फीसदी से अधिक अंक लाने वाले भी दाखिला ले रहे हैं